नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bankers Hub यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज की Class. मैं प्लस पर एक वेरीफाइड Educator हूं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy प्लस पर। आप आइकॉनिक या फिर प्लस का Subscription ले सकते हैं, आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे आइकॉनिक पे। इसके प्राइजेस जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़े से प्राइजेस अभी बढ़ गए हैं दोस्तों इसमें। तो जो प्राइजेस हैं इसमें डिस्काउंट अगर आप लेना चाहते हैं तो आप AL10 कोड का इस्तेमाल कर लीजिएगा, इससे आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा 10% का, या मैक्सिमम अगर कभी कभार बीच में ऑफर भी आते रहते हैं तो अगर ट्वेंटी, 20% होगा तो आपको 20 भी मिल जाएगा। चलिए तो Coded Inequality की बात करते हैं दोस्तों। Coded Inequality बेसिक लेवल से आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। 2 मिनट बस मैं वेट करूंगा ताकि और भी स्टूडेंट्स जुड़ जाएं, अभी बहुत कम लोग जुड़े हैं, तो आप लोग भी शेयर कर दीजिए सेशन को। तो कोडिंग डिकोडिंग पूरा बेसिक से मैं सिखाऊंगा, मैजिक बॉक्स ट्रिक, किस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चंस को बहुत जल्दी जल्दी विद इन 30-40 सेकंड्स एक एक क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, तो वो हम सीखेंगे आज। चलिए तो अप्रॉक्स 100 से ऊपर हो चुके हैं लोग, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखिए सबसे पहले तो इस चीज को समझिए कि Coded Inequality क्या होता है, कब कब आता है। प्रीलिम्स की अगर हम बात करें तो प्रीलिम्स में दोस्तों ये नहीं आता, ठीक है।
ये प्रीलिम्स में नहीं आता, जिसमें सेक्शनल टाइमिंग होता है उसमें तो खासकर नहीं आता, क्योंकि थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है। ये टॉपिक मेंस में ज्यादातर आता है। पहले आज से तीन साल चार साल पहले ये आया करता था प्रीलिम्स में, लेकिन मेंस में आता है, इसलिए आप लोगों को ये ट्रिक सीखना बहुत जरूरी है। तो ध्यान से सुनिएगा, समझने की कोशिश करिएगा, बहुत ज्यादा लंबी Class नहीं होगी, पंद्रह बीस मिनट का कंसेप्ट है बस, वो एक बार सीख गए तो उसके बाद फिर प्रैक्टिस की जरूरत है बस, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया जाता है, ये आपको कुछ ऐसी कंडीशंस दी जाएंगी, फिर एक स्टेटमेंट आपको ऐसा दिया जाएगा और उसके दो ऐसे कंक्लूजन होंगे, ये पहला कंक्लूजन है, ये दूसरा कंक्लूजन है। तो बस फर्क क्या है दोस्तों, जितने भी जो हम inequality हमने पढ़ा था उसमें क्या होता था, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, equal to. तो इनकी जगह पर सिंबल का इस्तेमाल किया गया है और आपको बता दिया गया है कि उस सिंबल का मतलब क्या है, ग्रेटर देन है, लेस देन है या जो भी है। तो इसके लिए करेंगे क्या दोस्तों, हम सबसे पहले बनाएंगे मैजिक बॉक्स। तो मैजिक बॉक्स कैसा होता है सबसे पहले ये चीज को देख लीजिए। एक स्क्वायर आपको बनाना है, इधर होता है ग्रेटर देन, इधर होता है ग्रेटर देन इक्वल टू, यहां लेस देन, यहां लेस देन इक्वल टू, बीच में इक्वल टू, ठीक है। तो इसको अपनी कॉपी में बना लो और याद कर लो, रट लो, दिमाग में बैठा लो कि ऐसा होता है ये। अब इसमें क्या करना है दोस्तों, आप लोगों को प्रायोरिटी लेवल बनाना है। तो प्रायोरिटी लेवल ये होता है वन, ये होता है टू, ये होता है थ्री। नीचे वाला जस्ट ऑपोजिट, यानी कि वन डैश, टू डैश और थ्री डैश। डैश हम क्यों लगाते हैं, ऑपोजिट मतलब डैश। जैसे नॉर्थ, ऊपर नॉर्थ तो नीचे साउथ, वैसे ही बिल्कुल ऊपर वन तो नीचे वन डैश, ऊपर टू तो नीचे टू डैश, ये थ्री तो ये थ्री डैश, क्योंकि इक्वल टू चाहे आप इस तरफ से देखो चाहे उस तरफ से देखो वो वैसे ही रहता है इक्वल। लेकिन अगर इस साइन को मैं इस तरफ से देखूं तो ये ग्रेटर हो जाता है, इस तरफ से देखूं तो ये स्मॉल हो जाता है। समझ में आ रहा है ना भाई, इधर वाली जो वैल्यू होगी वो ग्रेटर होगी, उधर वाली वैल्यू जो होगी वो स्मॉल होगी। तो सेम चीज ये देखो, ये ग्रेटर देन वाले को जब मैं पलट दूंगा तो ये स्मॉलर देन बन जाता है ना सिंबल, इसीलिए इसको ऑपोजिट बोलते हैं, वन का ऑपोजिट वन डैश। उम्मीद करता हूं ये चीज आप लोगों के दिमाग में बैठ गई होगी, पूरा रट लो इसको अच्छे से, ठीक है। जल्दी से इसको नोट करो कॉपी में। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप लोगों ने इसको नोट कर लिया होगा। तो यहां पर देखिए दोस्तों, अब करना क्या होता है, ये जो बॉक्स है ना, ये आपको सिर्फ दिमाग में रखना है, इसको बनाना नहीं है एग्जाम में, ये आपके दिमाग में रहना चाहिए। मतलब जैसे फॉर्मूला आपके दिमाग में होता है ना, आप डायरेक्ट पुट करते हो, बस वैसे ही है, आपको ये दिमाग में रखना है और पुट करना है कहां पर। बॉक्स बनाते हैं हम यहां पर, ये देखो ये बॉक्स थोड़ा बड़ा बना लेता हूं मैं इसको।
तो अब देखो दोस्तों, ये इसको पढ़ते हुए हम यहाँ पर सिंबल्स को नोट करेंगे। याद रखिए, क्या बोल रहा है? ए परसेंट बी का मतलब है A is greater than B. A percent B का मतलब है A is greater than B. Greater मतलब बड़ा है, ए जो है वो बी से बड़ा है। तो इसमें बड़ा वाला सिंबल कौन सा होता है? ग्रेटर देन, ये होता है ना बड़ा वाला सिंबल, ग्रेटर देन बोलते हैं जिसको हम। तो उसी के लिए ये किसका यूज कर रहा है? परसेंटेज का, मतलब यहां पर रख दो परसेंटेज। उसके बाद आपको क्या बोल रहा है? डॉलर का मतलब A is smaller than B, छोटा है, छोटा है मतलब ये वाला साइन दिख रहा है आपको छोटा का, स्मॉलर देन, तो बस ये डॉलर को आप रख दो यहां पर। वैसे ही देखो स्टार का मतलब ईदर स्मॉलर और इक्वल, मतलब या तो छोटा है या बराबर है, छोटा है या बराबर है, ये वाला दिख रहा है स्मॉलर इक्वल, छोटे का साइन भी है और स्मॉलर इक्वल का भी साइन है, तो इस वाली जगह पे हम ये स्टार को बना देंगे। फिर देखो ये डिवाइड वाला जो सिंबल है स्लैश बोल सकते हो, इसका मतलब क्या ईदर ग्रेटर और इक्वल, यानी कि बड़ा है या फिर इक्वल है, तो यहां पर लिख दो ये वाले साइन को। अब जो बच गया hash, neither greater nor smaller, मतलब बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं है, बराबर होगा। बड़ा भी नहीं है छोटा भी नहीं है तो बराबर होगा, तो बराबर वाली जगह पर यहां पर हम लिख देंगे ये जो एक लास्ट सिंबल बच गया था हैश, उसको। तो आपको इसी प्रकार से ऐसा एक डायग्राम बनाना है, ये आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। अब होता क्या है दोस्तों, याद करिए, याद कर लीजिएगा, एक चीज और बता रहा हूं, जब भी हम कंपेयर करेंगे, जब भी हम कंपेयर करेंगे तो कंपैरिजन हमेशा सिर्फ ऊपर ऊपर के सिंबल्स का होता है और नीचे नीचे के सिंबल्स का ऐसा होता है। ऊपर नीचे का सिंबल दिख जाएगा तो गलत हो जाएगा, सीधा आपको रॉन्ग मार्क कर देना है। और जब भी हम कंपैरिजन करते हैं तो छोटी वैल्यू आंसर बनती है, छोटी वैल्यू आंसर बनती है। कैसे बनती है, मैं थोड़ा एक दो क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा, आप देखते जाइएगा, देखते जाइएगा कैसे कर रहा हूं, धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगा। हो सकता है शुरुआत के दो चार क्वेश्चन में आपको कुछ भी समझ में ना आए, पर जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे आपको चीजें समझ में आती जाएगी। इसमें देखो दोस्तों क्या करना है, ये देखो बी से एस तक जाना है, मैं कलर चेंज करके दिखाता हूं आपको, कंक्लूजन देखना है, ठीक है। बी को एस के घर तक जाना है तो बी एस के घर तक कैसे जा सकता है, देखो यहां पर कॉमा जो है ना, पहले तो इसको सेपरेट कर लो ऐसे। अब देखो बी जो है वो एस के घर तक कैसे जा सकता है, तो बी जो है पहले यहां से जाएगा ओ के घर, फिर उसके बाद सी के घर, फिर उसके बाद डी के घर, तो यहां डी तक पहुंच गया। फिर डी से ये देखो डी से जाएगा ये एस के घर, तो बी से एस पहुंच गया ना, बी से डी तक गया, डी से एस तक गया, पहुंच गया। तो बीच में सिंबल कौन कौन से दिख रहे हैं, देखो ये वाला स्टार दिख रहा है, हैश दिख रहा है, परसेंटेज दिख रहा है, उसके बाद यहां पर देखो डॉलर दिख रहा है। इन चारों सिंबल को कंपेयर करना है हमको, पर, पर आ, क्या बोलते हैं, स्टार हैश, स्टार हैश, फिर परसेंटेज। भाई एक नीचे का आ गया, एक ऊपर का आ गया। मैंने अभी क्या बताया था, नीचे का ऊपर का आ गया तो कंपैरिजन होता ही नहीं, गलत हो जाता है। मतलब ये पहला वाला जो था आपका।
ये गलत हो गया। तो ऐसे चेक करते हैं दोस्तों। सेकंड एक और दिखाता हूं आप लोगों को, ध्यान से देखिएगा। अब एम को ओ के घर तक जाना है, एम को ओ के घर तक जाना है, क्या वो जा सकता है? जा सकता है तो ट्रू होगा, नहीं जा सकता तो फॉल्स होगा। चेक करते हैं। पहले तो ये कॉमा वाले को मैं ऐसे सेपरेट कर देता हूं। एग्जाम में ऐसे स्क्रीन में मॉनिटर में नहीं मारना भाई, डेली डेली बता रहा हूं मैं। बहुत से स्टूडेंट होते हैं नए नए एग्जाम में जाके पेन चला देते हैं, पूरा मॉनिटर खराब कर देते हैं, ये सब नहीं करना है भाई, ठीक है। यहां मैं चला रहा हूं, इसको देख के आप लोग मत कर देना, पेन कॉपी अपने उसमें चलाइएगा पेज में। तो एम को ओ तक जाना है, कैसे जाएगा? एम को ओ तक जाना है, कैसे जाएगा? देखो अब एम जो है उल्टा जा रहा है, ये देखो ये उल्टा जा रहा है, एम से पी, ठीक है, फिर पी से डी, डी से सी, सी से ओ। अब यहां पर लगेगा दूसरा कंसेप्ट। दूसरा कंसेप्ट क्या होता है कि जब भी हम उल्टे डायरेक्शन में जाते हैं तो सिंबल को पलट देते हैं। पलट देते हैं मतलब देखो ये जब उल्टे उल्टे दिशा में आ रहा है ना, ऐसे लेफ्ट तरफ, स्टार का हो जाएगा ऑपोजिट, स्टार का ऑपोजिट यानी ये वाला सिंबल, ठीक है। ये देखो ये वाला सिंबल जो है इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, इसका ऑपोजिट हो जाएगा ये, यानी स्टार। तो भाई अभी तक की जर्नी में ही आपको एक ऊपर एक नीचे का सिंबल दिख गया, ये तो पहले ही गलत हो गया, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इसको आप पलटोगे स्टार को तो वो स्लैश बन जाएगा, स्लैश को पलटोगे तो वो स्टार बन जाएगा। एक ऊपर का मिल गया, एक नीचे का मिल गया, तो गलत हो गया भाई। आगे आपको चेक कुछ करना ही नहीं, आगे बढ़ना ही नहीं है, इतने में ही गलत हो गया आपका। ये दोनों गलत है, मतलब नीदर नॉर आपका आंसर बनेगा इसमें, तो नीदर नॉर इसमें आंसर बनेगा आपका। उम्मीद करता हूं सभी को समझ में आया होगा। अगर नहीं आया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नीचे और देखिए इस क्वेश्चन को, इसमें ई को के के घर तक जाना है, ठीक है, ई को के के घर तक जाना है, इसको पहले सेपरेट कर देते हैं। अब देखो ई जो है वो के के घर तक कैसे जा सकता है, तो ई पहले जाएगा ऐसे वाई के घर, फिर वाई से जाएगा के के घर। तो हमको कौन कौन से दो सिंबल दिखे, एक स्लैश दिख रहा है पर ये लेफ्ट डायरेक्शन में है, तो स्लैश को पलट दो, ये हो गया स्टार। यहां तो ये राइट डायरेक्शन में जा रहा है, तो स्टार को स्टार ही लिख दो। इन दोनों में छोटी वैल्यू क्या होती है भाई, एक ही वैल्यू, तो छोटा बड़ा क्या होता है भाई, जो दिख रहा है वही होगा। स्टार वही आपको यहां बीच में दिख रहा है, मतलब ट्रू। जो आंसर बन रहा है कंपैरिजन के बाद अगर वही आपको यहां पर दिख रहा है मतलब ट्रू। तो यहां हमको स्टार स्टार को कंपेयर करना है, स्टार स्टार में छोटा क्या होता है, स्टार ही छोटा होता है, वही आपको दिख रहा है यानी ट्रू। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप थोड़ा बहुत चीजें आपको क्लियर होने लगी होंगी। एक और देखते हैं। अब ओ को वाई के घर तक जाना है, तो ओ वाई के घर तक कैसे जा सकता है? देखो भाई ओ जो है पहले एल के घर तक जाएगा, एल से के के घर जाएगा, फिर के से वाई के घर जाएगा। तो ये उल्टे डायरेक्शन में परसेंटेज हैश और स्टार को हमको पलटना है। परसेंटेज हैश और स्टार, भाई परसेंटेज को पलटोगे डॉलर, स्टार को पलटोगे ये, तो ऊपर नीचे के सिंबल मिल रहे हैं, कंपैरिजन होगा ही नहीं, गलत हो गया।
समझ में आया भाई? उम्मीद करता हूं थोड़ा बहुत क्लियर हुआ होगा चीजें। तो मैं थोड़ा सा समय देता हूं आप लोगों को बनाने के लिए, दो तीन क्वेश्चन आप लोग ट्राई करिए। इस बॉक्स को मैं अगले पेज में फिर से बना देता हूं। Percent slash dollar star, percent slash dollar star, और बीच में क्या था, हैश। चलिए तो ये तीसरा वाले क्वेश्चन का आंसर दीजिए जल्दी से, तीसरे वाले में क्या होगा? चलिए तो यहां पर दोनों बोथ ट्रू आंसर दे रहे हैं सारे लोग, दोनों ट्रू आंसर दे रहे हैं। तो दोस्तों अब सेम यही चीज को जो आप लोग कॉपी पेन से कर रहे हैं उसको ओरली करने की कोशिश करिएगा बस, और कुछ नहीं। जो भी लोग बोलते हैं ना सर इसमें स्पीड नहीं आती, स्पीड इसलिए नहीं आती आप कॉपी पेन का यूज कर रहे हो। आप सिर्फ ये बना के रखो, ओरली आपको देखना है और आंसर करना है, आपकी स्पीड हो जाएगी, आप जल्दी जल्दी आंसर देने लग जाओगे। तो स्टार्ट करते हैं, इसमें देखते हैं चेक करके कि क्या होगा। तो ये देखिए इसमें क्या करना है, टी से एस तक जाना है। टी से एस तक कैसे जा सकते हैं देखते हैं। टी से आई तक जाएंगे, आई से पी और फिर एस तक जाएंगे। तो ये देखो उल्टे डायरेक्शन में हमको सिंबल कौन कौन सा दिख रहा है, लेफ्ट डायरेक्शन में star dollar hash, star dollar hash, ये तीन दिख रहे हैं, ये तीन दिख रहे हैं। तीनों में छोटा क्या होता है, ये छोटा होता है, और इसको पलटना भी हमको, तो पलट दोगे तो परसेंटेज है। कुछ गलत किया क्या यार, क्या गलत किया हूं यार मैं?
सही है? बोथ ट्रू बोल रहे हो क्या आप लोग? बोथ ट्रू है पहले का पक्का? मुझे नहीं लग रहा बोथ ट्रू होगा। देखो दोस्तों ध्यान से देखना, इसमें क्या बताया है, टी से एस तक जाना है, टी से पहले आई तक जाओगे, आई से पी तक जाओगे, पी से एस तक जाओगे। लेफ्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं, इसको पलटोगे स्टार को तो वो बन जाएगा स्लैश, डॉलर को पलटोगे तो डॉलर बन जाएगा परसेंटेज, और हैश को पलटोगे तो हैश तो हैश का हैश ही रहेगा, रहेगा ना। तो इन तीनों सिंबल को जब आप कंपेयर करोगे तो छोटी वैल्यू आंसर बनती है। तो छोटी वैल्यू आंसर बनती है, इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, आंसर हमारा क्या बनेगा, इन तीन सिंबल में छोटा क्या है भाई, यहां पर देख लो, वन टू थ्री, तो ये वाला छोटा होता है, इधर वाला, इधर वाला छोटा होता है, मतलब परसेंटेज। यहां हमको परसेंटेज नहीं दिख रहा, मतलब गलत, गलत है ये, ठीक है। सेकंड वाले को देखते हैं, सेकंड वाले में क्या है, एस को जाना है एल तक, कैसे जाएगा, तो एस पहले जाएगा पी तक, ठीक है, फिर पी से जाएगा एल तक। तो हैश और परसेंटेज, हैश और परसेंटेज में परसेंटेज छोटा होता है, वही आपको यहां दिख रहा है, तो ये ट्रू होगा। क्लियर है? तो ओनली टू बनेगा इसका आंसर, जिसने भी निकाला बिल्कुल सही निकाला, ठीक है। अब दोस्तों इसके आगे और भी देखते हैं, दो क्वेश्चन और बना लेते हैं। अब इसमें देखो पी से जाना है ई तक, तो पी से ई तक जाना है, कैसे जा सकते हो भाई, पहले तो कॉमा सेपरेट कर देता हूं मैं। अब पी से ई तक कैसे जाएंगे, देखो यहां पर कोई जर्नी दिख रही है क्या, पी से, ये देखो पी से वी तक, वी से ई तक। तो भाई जो हम इस डायरेक्शन में जा रहे हैं वो सिंबल तो एज इट इज लेते हैं, वो तो एज इट इज ही रहेगा, पर जो उल्टा आ रहा है तो परसेंटेज का उल्टा डॉलर। अब दोस्तों देखो एक सिंबल आपको ऊपर का दिख रहा है, एक सिंबल आपको नीचे का दिख रहा है, कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, गलत हो गया, ठीक है, कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, गलत हो गया। अब इसके बाद देखो दूसरा वाला जो है ओ से जे तक जाना है, तो ओ से जे तक आप कैसे जाओगे, ओ से पहले जाओगे वी तक, फिर वी से जाओगे जे तक। तो जो हम राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं वो वाला सिंबल तो एज इट इज रहता है, जिसमें हम उल्टे डायरेक्शन में आ रहे हैं तो उसको पलट के हम सिंबल को पलट देते हैं, पलट देते हैं सिंबल को। तो अब देखो दोस्तों हैश और परसेंटेज, हैश और परसेंटेज में छोटा क्या होता है, ये छोटा होता है। परसेंटेज आपको यहां दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा, मतलब गलत। तो ये होगा आपका नीदर।
ठीक, लास्ट वाले को देखते हैं दोस्तों। ए को जाना है डी तक, ए को जाना है डी तक, कैसे जाएगा? पहले तो कॉमा सेपरेट करते हैं। अब देखो ए जो है वो डी तक कैसे जा सकता है, तो ए जा सकता है एफ तक, फिर एफ से जा सकता है डी तक। तो हैश और परसेंटेज, हैश और परसेंटेज में छोटा होता है परसेंटेज, वही दिख रहा है, मतलब ट्रू। एफ को जाना है जी तक, एफ को जाना है जी तक, तो ये देखो एफ जो है पहले डी के घर जाएगा, फिर डी से जी के घर जाएगा। हैश और डॉलर, हैश और डॉलर, छोटा डॉलर होता है, वही यहां पर दिख रहा है, ये आपका ट्रू, यानी बोथ आपका आंसर बनेगा। तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों ये पहले आते थे प्री में, पांच क्वेश्चन पांच नंबर के आया करते थे, लेकिन अब ये प्री में आना बंद हो गया, अब ये मेंस में आता है। तो अब काफी लोग सोचेंगे सर ये तो बहुत हलवा है, मेंस में आता है तो मजा ही आ जाता होगा। तो दोस्तों मेंस में जो आता है ना वो इत, इतना आसान नहीं होता। उसमें ये जो स्टेटमेंट होती है ना वो यहां से लेकर आप लोगों को ऐसे इतनी बड़ी स्टेटमेंट देता है ऐसा, और जो कंक्लूजन देता है वो सिर्फ एक नहीं देता है, ऐसे चार कंक्लूजन आपको देता है, तो चारों को आपको निकालना होता है। और उसमें जो पूरी जर्नी है ना, जैसे आपकी ये पूरी जर्नी क्या है बहुत आसान है, आपको दिख रहा है यहाँ पर ऐसे छोटी छोटी जर्नी आप आसानी से देख लेते हो। जब ये बहुत बड़ी हो जाएगी ना तो आपको खोजने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो मेंस में आता है तो थोड़ा आपको प्रैक्टिस अगर इसकी अच्छी कर लोगे तो मेंस में भी आप बहुत आसानी से बना लोगे, बहुत ज्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। चलिए, तो इसके अलावा दोस्तों अब यहां पर इसके जो आंसर्स हैं आप देख सकते हैं। इसकी प्रैक्टिस आप लोग करिएगा दोस्तों, इसकी प्रैक्टिस आप लोग अच्छे से करिएगा। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को देता हूं, ये आप लोग और सॉल्व कर लो जल्दी से। इसका जल्दी से एक बार पहले तो टेबल बनाओ जो हम बनाते हैं मैजिक बॉक्स, वो बनाइए जल्दी से, और दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करिए।
चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं आ गया होगा अभी तक आंसर दोनों का। चलिए इसको देखते हैं। सबसे पहले बॉक्स बनाएंगे, मैजिक बॉक्स बनाएंगे दोस्तों। तो मैं रेफरेंस के लिए यहां पर बना देता हूं ये बॉक्स, लेकिन आपको ये बार बार नहीं बनाना है, ठीक है। आपको ये सिर्फ दिमाग में रखना है अपने, क्योंकि अगर बार बार एग्जाम में ये चीज आप बनाते रहोगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा। तो ये चीज आपको सिर्फ दिमाग में रखना है, यहां पर आपको बनाना है। प्लस का मतलब है ग्रेटर, तो ग्रेटर वाली जगह पे प्लस। क्वेश्चन मार्क का मतलब है स्मॉल, तो क्वेश्चन मार्क स्मॉल वाली जगह पे। एंड का मतलब है स्मॉल और इक्वल, तो स्मॉल और इक्वल यहां पर आ जाएगा एंड। उसके बाद एट द रेट का मतलब है ग्रेटर इक्वल, तो एट द रेट आ जाएगा यहां पर। इसका पावर वाले साइन का मतलब है नीदर ग्रेटर नॉर स्मॉलर, तो बराबर हो जाएगा, तो ये बन गया। अब फटाफट देखते हैं दोस्तों, एल से वी तक जाना है तो एल से वी तक आप कैसे जाओगे। देखो एल से आप जाओगे ओ तक, ओ से जाओगे वी तक। क्वेश्चन प्लस क्वेश्चन, क्वेश्चन और प्लस नहीं हो सकता कंपैरिजन। एफ से जाना है डी तक, एफ से आई, आई से डी, एंड को पलटेंगे, एंड पलट के at the rate, at the rate answer बनना चाहिए, दिख रहा है ट्रू हो गया। तो ये स्पीड आपकी होनी चाहिए एग्जाम में सॉल्व करने की, जैसा मैंने किया है। इस स्पीड से अगर आप एग्जाम में सॉल्व करोगे तो ही कंपटीशन फाइट कर पाओगे। सेकंड वाले को देखते हैं। देखो जी से एक्स तक जाना है, जी से एक्स तक जाने के लिए क्या तरीका होगा भाई, ये देखो जी से के, के से एक्स। क्वेश्चन मार्क को पलटेंगे बन जाएगा प्लस, प्लस और इसमें प्लस होता है, प्लस दिख रहा है ट्रू। टी और एन, टी से एन तक जाना है, कैसे जाओगे, टी से के, के से एन, तो उल्टा जा रहे हैं, एंड और question mark, and question mark plus, plus दिख रहा है ट्रू, बोथ ट्रू आंसर बनेगा। तो ऐसे करना होता है दोस्तों स्पीड से, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे ऑटोमेटिक ये स्पीड आपकी बनेगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसको आराम से समझा देता हूं, जिनको इतनी स्पीड में समझ में नहीं आया तो उनको मैं थोड़ा सा आराम से समझा देता हूं, उसके बाद फिर खत्म करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन मैं इसके दिखा दूंगा, आप लोग बना लीजिएगा। देखो एल को वी के घर तक जाना है, कैसे जाएगा भाई, एल जो है वो वी के घर तक, पहले एल से ओ के घर जाएंगे, फिर ओ से वी के घर जाएंगे। तो इसमें भी लेफ्ट जा रहे, इसमें भी लेफ्ट जा रहे, मतलब दोनों सिंबल को आपको पलट देना है, क्वेश्चन मार्क को और प्लस को। क्वेश्चन मार्क को पलटोगे तो वो प्लस बन जाएगा और प्लस को पलटोगे तो वो क्वेश्चन मार्क बन जाएगा। एक ऊपर का एक नीचे का कंपैरिजन नहीं होता, इसलिए ये गलत हो गया, ठीक है। सेकंड वाला देखो, एफ को जाना है डी के घर तक, कैसे जाएगा, एफ से जाएगा आई के घर, आई से जाएगा डी के घर। जो उल्टा जा रहे हैं उसको पलटेंगे, जो सीधा जा रहे हैं वो वैसा का वैसा ही रहेगा। तो जो उल्टा जा रहे एंड उसको पलटोगे एट द रेट, इन दोनों को कंपेयर करोगे तो छोटा तो वही होता है भाई, दोनों में छोटा क्या है, वही तो छोटा होगा ना, और वही आपको यहां दिख रहा है, मतलब ट्रू। इस वाले में देखो जी को जाना है एक्स के घर तक, तो जी को एक्स के घर जाना है, कैसे जाएगा, जी से जाएगा के के घर, के से जाएगा एक्स के घर। तो जो सीधे डायरेक्शन में जा रहे हैं वो सिंबल वैसा ही रहेगा, जो उल्टे डायरेक्शन में जा रहे हैं उस सिंबल को पलट देंगे। अब इन दोनों को कंपेयर करो, प्लस और इसमें छोटा होता है ये नंबर, वहां देख लो आप वन और थ्री, छोटा ये होता है, ये प्लस, यहां पर प्लस दिख रहा है मतलब ट्रू।
अब ये लास्ट वाले को देखो, इसको टी को जाना है एन के घर तक, तो टी से के तक जाएगा, के से एन तक जाएगा, पूरा लेफ्ट डायरेक्शन में आ रहा है, एंड एंड और क्वेश्चन मार्क, सबको पलटेंगे। एंड को पलटोगे at the rate, question mark को पलटोगे प्लस, दोनों में छोटा क्या होता है प्लस, क्यों भाई ये देखो दोनों में ये वाला छोटा होता है, ये वन होता है, ये टू होता है, तो वन वाला छोटा होता है ना, तो अगर वन वाला छोटा है वही आपको बीच में दिख रहा है, मतलब ट्रू। सर अगर स्टेटमेंट नेगेटिव में होते तो like A is not smaller than B, अच्छा सवाल है ऋतिक जी, चलिए मैं उसके बारे में भी बता देता हूं, एक आध क्वेश्चन शायद होना चाहिए। हाँ ये देखो जैसे ये आपको दिख रहा है, इस टाइप का कभी भी आपको दिखेगा ना नॉट ग्रेटर देन या नॉट स्मॉलर देन, तब कैसे बनाना है उसको भी बता देता हूं। Greater, greater than equal to, less than, less than equal to, equal to, one two, one dash, two dash, three और थ्री डैश। तो इसमें बनाने का तरीका जो है दोस्तों बड़ा सिंपल है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। देखो माइनस का मतलब बोल रहा है नॉट ग्रेटर, बड़ा नहीं है, बड़े का सिंबल यहां दिख रहा है, बड़ा नहीं है, बड़ा नहीं है तो क्या है, चटनी है सिर्फ, और क्या है भाई, बड़ा नहीं है तो क्या होगा, जस्ट डायगोनल ऑपोजिट। अगर देखो मैं एक इसका ना एक एग्जांपल देता हूं आप लोगों को, एज वाला एग्जांपल देता हूं। आपकी एज, आप मेरे से एज में बड़े नहीं हो तो आप क्या हो सकते हो, या तो मेरे बराबर हो सकते हो या मुझसे छोटे हो सकते हो, हो सकते हो ना भाई। अगर मैं बोल रहा हूं आप मुझसे बड़े नहीं हो, तो अगर आप मुझसे बड़े नहीं हो तो आप दो तरीके से कुछ भी हो सकते हो, या तो छोटे हो सकते हो या तो मेरे बराबर हो सकते हो। सेम वही चीज आपको करनी है। अगर बोल रहा है बड़ा नहीं है तो डायगोनल, डायगोनल में जो है यहां पर आप लिख दो इस साइन को, ठीक है। इस वाले को देखो भाई, डॉलर का मतलब क्या, नॉट स्मॉलर, मतलब छोटा नहीं है, तो अगर छोटा नहीं है तो ऑपोजिट में यहां पर लिख दो आप डॉलर को। इस वाले को देखो एक्सक्लेमेटरी मार्क, तो इसका मतलब क्या भाई, neither smaller nor equal, smaller equal नहीं है बोल रहा है, ये नहीं है, अगर ये नहीं है तो ये वाली जगह पे आप लिख दो भाई, ये हो गया। परसेंटेज का मतलब नीदर ग्रेटर नॉर इक्वल, मतलब बड़ा और इक्वल नहीं है, तो ये नहीं है तो इसके डायगोनल ऑपोजिट मतलब ये वाली जगह पे आप परसेंटेज को लिख दो, और जो बच गया क्वेश्चन मार्क उसको बीच में लिख दो, हो गया। उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ में आया होगा आप लोगों को। अब इसकी प्रैक्टिस करिएगा, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है। और अगर आप मेरे कोर्सेज बिल्कुल बेसिक से सारी चीजें देख के जल्दी जल्दी सीखना चाहते हैं तो आप Unacademy प्लस का Subscription ले सकते हैं दोस्तों। Subscription लेने के लिए आप AL10 ये कोड को इस्तेमाल कर लीजिएगा, ठीक है, AL10 ये कोड को इस्तेमाल कर लीजिएगा। मेरी प्रोफाइल का लिंक सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप वहां से क्लिक करके मेरी प्रोफाइल को फॉलो जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, उससे आप मेरी सारी क्लासेस देख सकते हो, ठीक है, तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट Class में। Thank you, bye, all the best. जो प्लस वाले हैं दोस्तों, 22 तारीख से कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जो भी प्लस वाले स्टूडेंट्स हैं ट्वेंटी सेकेंड जून से मेरा न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड जून से सुबह 10 बजे Class होती है, ten A M to eleven thirty A M.
ठीक है, चलिए तो खत्म करते हैं दोस्तों इसी के साथ। आज हम लोग के टोटल तीन टॉपिक खत्म हो चुके हैं reasoning के। ऐसे बहुत सारे टॉपिक है जो कि आपको कवर करने हैं। सबसे लेंदी जो टॉपिक है वो है आपका पजल। पजल तो भाई नॉन स्टॉप साल डेढ़ साल तक आपको करते रहना है, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक आपको पजल की प्रैक्टिस करते रहनी है और सीखते रहना है। ठीक है, चलिए खत्म करते हैं। Thank you, bye, all the best.